गाजर sonhalwa ना तो आपने कभी बनाया होगा और ना ही कभी खाया होगा। तो देखिए मैंने ये गाजर से ही बनाया है और आपको मैं अभी बना के देख दिखाती हूँ। बहुत ही स्पंजी देख सकते हैं और बहुत ही पारदर्शी है, परंतु इसमें काफ़ी ड्राई फ्रूट के कारण ये आपको दिखा देखने में नहीं पता चल रहा है। तो मैं आपको बना के दिखाऊंगी इसे हमने कैसे बनाया। ये हमने रेड वाले गाजर लिए, आप येलो वाले गाजर से भी बना सकते हैं। और आजकल मार्केट में बहुत गाजर आ रहा है। ये लगभग 250 ग्राम से थोड़ा ज़्यादा ही है और एक थोड़ा अगर ज़्यादा भी हो जाए तो भी चलेगा। तो और gajar ka halwa ना तो हमें घीसना है और ना ही हमें बॉईल करना है। और देखिए इसे क्या किया हमने, छिलके उतार दिए और अच्छे से धो दिया और इसके छोटे-छोटे पीसेस कर देंगे, छोटे-छोटे पीसेस कर देंगे। ये आपने तो हलवा बहुत बार खाया होगा, पर एक बार इस प्रकार बना के देखिए आपको मज़ा आ जाएगा और घर में ही रखे सामानों से बन जाएगा और बहुत ही स्वादिष्ट बनेगा। तो ये लीजिए हमने गाजर को छोटे-छोटे पीसेस में काट लिए, पर गाजर को ऊपर से छीलना नहीं भूलेंगे, गाजर को ऊपर से हमें ज़रूर छील देना है और ये धो लेना है। और ये देखिए अब मैं क्या करूँगी, एक मिक्सी, मिक्सी का जार लूँगी और उसी में सारे गाजर को शिफ्ट कर देना है। तो ये लीजिए मैंने इसे शिफ्ट कर दिया। ये बहुत ही मज़ेदार बनेगा। और इसमें हमने क्या किया, ए, एक बाउल पानी डाल दिया ताकि इसे हमने फाइन पेस्ट बना लेना है। तो ये लीजिए हमने फाइन पेस्ट बना लिया। और फाइन पेस्ट बनाने के बाद अब, बाद अब हम एक बड़ा सा बाउल लेंगे और उसे छलनी के ऊपर डाल देंगे और इसका जितना भी रस होगा उसे हमें निकाल लेना है। तो इसे अच्छी तरह से चम्मच के सहायता से चलाते हुए दबा दबा के हम निकालेंगे। और निकालने के बाद ये जो पल्प रह जाएंगे इसके ऊपर हम क्या करेंगे, एक और तो एक बाल और पानी डाल देंगे और डालने के बाद इसे हम दबा के अच्छी तरह निकालेंगे तो ज़्यादा से ज़्यादा जूस निकल जाएगा और पल्प हमारा थोड़ा रह जाएगा। लेकिन पल्प हमें फेंकना नहीं है। आप चाहे तो इसे आटे में लगा के रोटी बना सकते हैं, पराठा बना सकते हैं। और इसे में हमने 1 कप अरारोट का आटा ले लिया और इसे अच्छी तरह से घोलना है। क्योंकि आपको पता है अरारोट पानी में जाते ही नीचे पकड़ने लगता है, तो इसे हमें थोड़ी देर तक अच्छी तरह से चलाना है ताकि ये घुल जाए। और ये लगभग 2 पिंच हमने इसमें फूड कलर डाल दिया, Red fruit colour डाला। आप चाहे तो ऑरेंज कलर से भी बना सकते हैं, रेड ऑरेंज दोनों ही कलर बहुत ही प्यारा लगता है। और फिर हमने एक कढ़ाई गैस पे चढ़ाया और उसमें 1 कप हमने चीनी डाल दिया और चीनी डालने के बाद उसमें हमने हाफ कप पानी डाला। और इसे हमें कोई चाशनी नहीं बनानी, बस उतने ही देर चलानी है जितने में ये अच्छे से पिघल जाए। और जैसे इसी में हम डाल देंगे लगभग हाफ टेबल स्पून इलायची पाउडर, क्योंकि इसकी खुशबू बहुत ही अच्छी लगती है। और इसे बस मेल्ट होने तक हमें चलाना है, कोई इसका हमें चाशनी नहीं बनाना। और लीजिए, जब वो मेल्ट अच्छे से घुल गया तो हमने ये गाजर और अरारोट का घोल इसमें डाल दिया। पर ध्यान रखना है, ये घोल डालने के बाद हमें रुकना नहीं है, तो फटाफट तेज़ हाथों से चलाना है ताकि ये नीचे पकड़े नहीं, तो इसे हम चलाते रहेंगे। अब आप देख सकते हैं, थोड़ा मैं अब टाइम दूंगी इस पर चलाते हुए। और देखिए चलाते चलाते जब ये गाढ़ा होने लगेगा तो ध्यान रखना है, इसे हमें छोड़ना नहीं है, लगातार चलाना है, क्योंकि ये क्या है, बहुत जल्दी नीचे पकड़ता है। लेकिन अब पकड़ने का डर कम है, क्योंकि एक बार ये आपस में घुल गया। तो हमें क्या करना है, हाफ चम्मच इसमें घी डालना है। इससे क्या होगा, ये बहुत ही सॉफ्ट बन के तैयार हो गया। हमें वो बिल्कुल एक कभी-कभी मिठाई के दुकान से ऐसा आता है जो बिल्कुल आप तोड़ेंगे तो खिंचता है, वैसा हमें नहीं बनाना, हमें सॉफ्ट बनाना है जो खाने में अच्छा लगे। और थोड़ी देर चलाने के बाद फिर हम हाफ टेबल स्पून इसमें घी डालेंगे। घी को डालते हुए इसे हमें पाँच से सात मिनट तक चलाते रहना चाहिए। मैं उतने टाइम तक चलाऊं तो आप लोग भी सोचेंगे कि मैं वीडियो को लेंदी कर रही हूँ। और लास्ट में हमें वन टेबल स्पून डालना है। लगभग हमने ती-, तीन बार डाला और तीनों बार मिला के हमने टू टेबल स्पून इसमें Desi ghee डाल दिया। और Desi ghee ही डालना है, इसमें तेल का प्रयोग ना करेंगे। और जैसे जैसे लगे कि ये चारों तरफ से तेल छोड़ने लगा और ये बिल्कुल घना घना होने लगा और एक जगह आ गया, तब तक तब तक हम उस एक केक टीन लेंगे और केक टीन में चारों तरफ घी का गार्निश कर देंगे। हमें ना तो इसमें बटर पेपर की आवश्यकता है ना फॉइल पेपर की आवश्यकता है, क्योंकि वो बिल्कुल पकड़ता नहीं है। आप चाहे तो इसे थाली में भी घी गार्निश करके और आराम से आप थाली में भी उसे जमा सकते हैं। ये तो मैंने के मेरे पास केक टिन था तो मैं इसमें डाल रही हूँ और उसे अब देखना है। और एक बात का ध्यान रखना है, पूरी इसी के अंदर क्या करना है, हमें थोड़ा सा पिस्ता को बिल्कुल बारीक करके उसे नीचे पहले डाल देना है। और ध्यान मैं बता रही थी कि जित पूरी ही गाजर ये जो हमें बनाना है gajar ka halwa, तो इससे हमें मीडियम फ्लेम पे ही बनाना है, ना लो करना है और ना ही हाई करना है। और सब ठंड का दिन है, कुछ ड्राई फ्रूट्स तो बनते हैं, तो लीजिए इसमें ढेर सारा बारीक कटा हुआ काजू, पिस्ता और बादाम डाल दिया और ये तीनों डाल के हमने इसे अच्छी तरह से पकाया। और देख सकते हैं ये अब बिल्कुल चिपक नहीं रहा। और एक बार मैं आपको चेक करके दिखाती हूँ इसे हमें कैसा होना चाहिए। बिल्कुल जेली की तरह नहीं, अभी नहीं हुआ, थोड़ा हमें और पक इसे गहना करना पड़ेगा। पर एक बात का ध्यान रखना है, हमें वैसा नहीं पक बनाना है जिससे हम इधर से इधर खींचे तो वो बिल्कुल खिंच जाए। ये देखिए बिल्कुल जाल ये हो गया आपको जेली की तरह। तो हमें जेली की तरह बनाना है, ऐसा नहीं बनाना कि इधर से इधर हमें खींचे और वो बिल्कुल चिम्मर चिम्मर सा हो जाए, ऐसा नहीं बनाना है। कभी-कभी मिठाई के दुकान से आता है वो बिल्कुल चिम अलग टाइप का होता है, और किसी किसी अच्छे दुकान का जो sonhalwa होता है वो बिल्कुल सॉफ्ट होता है। ये तो ये लीजिए हमारा तैयार हो गया और हमने इसे इस टीन में डाल दिया।
और अच्छी तरह से अब हम इसे जमने देंगे। और कम से कम तो इसे हमें ज़्यादा टाइम तो लगता नहीं है, फिर भी हमें इसे भी पंद्रह से बीस मिनट छोड़ेंगे, उसी में ठंडा भी हो जाएगा और जम भी जाएगा। ज़्यादा का टाइम का ज़रूरत भी नहीं है। तो ये लीजिए, हमने सारे उसको शिफ्ट कर दिया और मैंने केक टिन में कोई बटर पेपर नहीं लगाया है। और देखिए ये कितना बढ़िया ही जम गया। लगभग मैंने पंद्रह मिनट के बाद ये देख सकते हैं कितना अच्छे तरह से जम गया है। और अब मैं एक थाली लूँगी और इसे हाथों से दबाते हुए देख लीजिए आराम से निकल गया, इसे हमने कुछ भी नहीं किया। वाह, तो हमारा हलवा बनके तैयार हुआ। अब मैं आपको इसे पीसेस में भी काट के दिखाती हूँ। या चक्कू में भी बिल्कुल नहीं लगेगा, ना ही बिल्कुल ही साफ निकल के आएगा। तो ये लीजिए, मैं इसके छोटे-छोटे पीसेस कर लेती हूँ ताकि एक साथ बहुत सारे लोगों को मिल जाए। और इसे बना के आप बाहर टिफ़िन में ही रख दीजिए, आराम से आठ दिन दस दिन खाइए, इसमें कुछ भी नहीं होता। क्योंकि कोई परिवार में खाने लायक ही बनाएगा ना, इतना तो नहीं बनाएगा कि उसे एक महीने तक रख के खाएगा। ये सात से आठ दिन तक काफ़ी है। तो ये लीजिए हमने, और आप देख सकते हैं चक्कू जो है वो बिल्कुल साफ़ सुथरी निकल के आ रही है, इसमें को कुछ भी नहीं लग रहा। हाँ, इसे हाथों से मुझे इसलिए दबाना पड़ रहा है कि जहाँ चक्कू जा रहा है और ड्राई फ्रूट है वहाँ तो टूटने का डर होता है ना, क्योंकि ड्राई फ्रूट भी तो इसमें बहुत सारा है, हमने डाल दिया। ठंड की वजह से हमने बहुत डाला ताकि इस, इसी बहाने सभी लोग ड्राई फ्रूट भी खा लेंगे, क्योंकि ड्राई फ्रूट ठंड में खाना हमारे सेहत के लिए बहुत ही अच्छा होता है। तो ये लीजिए, मैं आपको एक निकाल के दिखाती हूँ, ये कितना ही पारदर्शी और कितना ही स्पंजी बन के तैयार हुआ है, देख सकते हैं आप। तो ये लीजिए, हमारा हलवा तैयार हो गया है, एंजॉय कीजिए। तो आपको हमारी रेसिपी कैसी लगी प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। और आप चाहें तो इसे येलो कलर में भी बना सकते हैं, बताएं। और जो लोग नए देख रहे हैं प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि आपका एक सब्सक्राइब हमारे लिए बहुत है। और लाइक कर।